पालक और मेथी का सीज़न होता है तब तो हम उसके पूड़ी, पराठे, सब्ज़ी, कोफ्ता, कबाब या रायता वगैरह बनाते ही हैं। लेकिन मेरी इस ट्रिक से आप पालक और मेथी की ढेर सारी डिशेस बना सकेंगे, वो भी बिना सीज़न के। तो आइए देखते हैं। तो इसके लिए ना पालक के पत्तों को तोड़कर अच्छे से हम धो लेंगे। फिर उबलते पानी में इसे डालकर हमें ब्लांच करना है। तो तीन से चार मिनट तक जब ये कुक हो जाए ना तो एक छन्नी में इसको निकाल लेंगे ताकि इसकी जो कुकिंग है ना वो भी रुक जाए और कलर भी एकदम ग्रीन बना रहे। अब इसे ना चार से पाँच मिनट तक इसमें छोड़ देंगे ताकि अच्छे से ठंडा हो जाए। जब एकदम अच्छे से ठंडा हो जाएगा ना पालक तो इसे ना फिर आराम से हम निचोड़ लेंगे। अच्छे से इसे निचोड़ते हुए ना हम इसके एक बॉल्स बना रहे हैं। आप चाहें तो किसी भी आइस ट्रे या फिर बड़ी ट्रे में इसको कटोरी में किसी में भी सेट कर सकते हैं। मैं तो बस ऐसे बॉल्स बना लेती हूँ स्क्वीज़ करते हुए इसके। और फिर ये सारे बॉल्स जब बन जाएँगे ना तो फिर आप इसको आराम से फ्रीज़ कर दें और फिर बहुत आसानी से हम इससे कोई भी रेसिपीज़ बना सकते हैं। बस ये ध्यान रखेंगे कि जब हम ये पालक के बॉल्स को ना फ्रीज़ करेंगे ना तो इसे ना हम किसी भी बड़ी प्लेट में हम इसको स्प्रेड करते हुए अलग अलग सेपरेटली रखें, नहीं तो नहीं आपस में चिपक जाएँगे। एक बार ये जम जाए ना, उसके बाद फिर आप इसको आराम से किसी भी जिप लॉक बैग में या किसी बॉक्स में डाल सकते हैं। इस तरह से ना फ्रीज़ करने से ना दो प्रॉब्लम का सोल्यूशन हो जाता है। एक तो हम पूरे साल इसको कभी भी निकाल कर एंजॉय कर सकते हैं और प्लस ना आधा काम हमारा हो जाता है। मोस्टली हम सब्जियों में ना ब्लांच किया हुआ पालक यूज़ करते हैं ना तो जितने बॉल्स हमें चाहिए ना उसे निकाल कर चार से पाँच मिनट के लिए हम बाहर रख देंगे और अगर जल्दी है तो थर्टी सेकेंड्स के लिए माइक्रोवेव कर लें। मैं तो इस तरह से ना बहुत सारा पालक ऐसे ही स्टोर करके रखती हूँ, बहुत ईजी हो जाता है। और अगर आप सोच रहे हो ना किसी रेसिपी में आपको एकदम फाइनली चॉप किया हुआ पालक चाहिए और हमने तो इसको कट ही नहीं किया तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। जब ये सॉफ्ट हो जाए ना तो आप बहुत आसानी से इसको एकदम फाइनली चॉप कर सकते हैं। आपको मेरा ये आइडिया कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ और एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए, आपको बहुत अच्छा लगेगा। और अगर पसंद आए तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक बटन को ज़रूर हिट करें। अब हम मेथी को प्रिजर्व करेंगे तो मेथी ना अभी सीज़न में बहुत अच्छी आ रही है और हमारे हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छी है, तो क्यों ना इसे भी हम प्रिजर्व कर लें। तो मैंने मेथी के पत्तों को ना तोड़ लिया है और अच्छे से धो लिया है और फिर बारीक बारीक कट कर लिया है जैसे हम नॉर्मली कट करते हैं। अब ना मैंने एक कढ़ाई ली है, उसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा तेल। तेल आप जैसे रेगुलर यूज़ करते हैं ना बस वैसे ही डाल लें और उसके बाद थोड़ा सा उसमें जीरा डाल दिया है और जीरा जब क्रैक हो जाए ना तो फिर इसमें हम डाल देंगे मेथी। मेथी को ना हमें सौते करना है और हम ना ढक्कन नहीं लगाएंगे, बस हम खुले में ही मेथी को सौते करते जाएंगे तब तक कि इसका पानी न सूख जाए। हल्की सी कम होने लग गई है, रिड्यूस हो गई है मेथी, आप देख सकते हैं जैसे जैसे हम इसको भून रहे हैं। तो अब मैं इसमें ना नमक डाल रही हूँ। ध्यान रखेंगे कि नमक भी ना पानी रिलीज़ करेगा, तो बस इसे ना फुल फ्लेम पर कंटिन्यूसली चलाते हुए हम इसे भून लेंगे। देखिए मेथी एकदम सूखी सी हो गई है ना, एक्स्ट्रा पानी जो था ना हम जब प्रेस कर रहे हैं तो वो रिलीज़ नहीं हो रहा है, तो इसका मतलब ये रेडी है। तो मैं इसको निकाल रही हूँ एक प्लेट में और इसे हम ठंडा होने दें। हमने ना मेथी में कोई मसाले वगैरह नहीं डाले हैं क्योंकि ना फिर हम इसको कोई भी रेसिपी में बहुत आसानी से यूज़ कर सकते हैं। अब ये ठंडी हो गई है ना तो बस लाइट हैंड से हम इसके छोटे छोटे बॉल्स बना लेंगे। आप अपने हिसाब से साइज़ एडजस्ट कर सकते हैं। अगर हम मेथी के पराठे इस तरह से भुनी हुई मेथी से बनाते हैं ना तो वो एक्स्ट्रा सॉफ्ट बनते हैं, बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है और ज़्यादा क्वान्टिटी में आप मेथी भी कंज्यूम कर सकते हैं। इनको बिना फैलाकर फ्रीज़ कर दें और फिर डब्बे में स्टोर करके नेक्स्ट सीज़न तक आप इसे एंजॉय कर सकते हैं। आपको मेरा ये आइडिया कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। पसंद आए हो तो लाइक बटन को ज़रूर दबाएं। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye.